हेलो फ्रेंट्स दोस्तों आज मैं आपको बताने वारी हूँ कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जिनका अगर आप ध्यान रगती हैं मोलो पोस की स्थिती में तो ये आपको मोलो पोस के दोरान होने वारी घबराहट से काफी ज्यादा पहार निकाल सकता है दोस्तों मोलो पोस की स्थिती एक ऐसी स्थिती होती है जिसके अंतरगर हर स्त्री को या फिर कुछ स्त्रीयों को जो कि मोलो पोस से काफी ज्यादा ग्रसित हैं उन्हें काफी ज़्यादा घब्राहट होती है इस घब्राहट से बचने के बहुत ही स्थर्रुपाय हैं जैसे की अच्छा खाना खाइए ऐसा खाना खाइए जिसकी वज़से आपके सीने में जरन ना हो अगर आप बहुत ज्यादा तेल मसालेवादा खाना खाएंगे तो उसकी वज़े से आपके सीने में जरन बढ़ती चली जाएगी इसलिए ऐसा खाना खाएए जो की टेस्ट में लाइट हो और आपके पाचन तंतर के लिए भी काफी अच्छा हो ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए और योगा और ध्यान हमें किसी भी प्रॉब्लम से बाहर निकाल सकता है जिसकी वज़े से हमें बार बार तनाव लेने की जरुरत नहीं पड़ती है इसलिए योगासर ज़रूर करिए और अपने खाने पीने की आददों पर ध्यान दीजिए अगर आप बहुत ज्यादा स्मोकिंग करते हैं या फिर ड्रिंक कि ग्याने की शराब पीते हैं तो इस आदद को भी छोड़ दीजिए क्योंकि मोलो पूस के स्थिती में अगर आप ये दोनों चीज़े करते हैं तो आपकी हालत और भी ज्यादा बत्तर हो सकती है इसलिए दोस्तों इन सारी चीज़ों पर ध्यान ज़रूर दीजिए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटीड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए